दोस्तों, भारत के अंदर इलेक्शन का रिजल्ट आते ही फ्रांस की तरफ से इंजन डील को लेकर एक बड़ा ऐलान कर दिया गया है और इस खबर ने इस समय अमेरिका और ब्रिटेन को एक बड़ा झटका दिया है। आप सभी ये बात जानते हो कि इस समय भारत और फ्रांस के बीच 26 रफाल फाइटर जेट की डील को लेकर बातचीत हो रही है। इस बातचीत के बीच अब फ्रांस ने भारत को अपने इंजन की शत प्रतिशत टेक्नोलॉजी और अपने इंजन के आईपीआर राइट यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट देने का ऐलान कर दिया है। आप सभी ये बात जानते हो कि भारत एमका फाइटर जेट को काफी तेजी से बनाने की कोशिश में लगा हुआ है, लेकिन भारत की तरफ से प्लान ये किया गया है कि हम अपने एमका फाइटर जेट के अंदर स्वदेशी 120 किलो न्यूटन थ्रस्ट जनरेट करने वाले इंजन को लगाना चाहते हैं। एमका फाइटर जेट में लगने वाले इंजन को भारत विदेशी कंपनी के साथ मिलकर कोलैबोरेशन में बनाना चाहता है। इस डील को पाने के लिए इस समय अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक, ब्रिटेन की रोल्स रॉय और फ्रांस की सेफ्रॉन कंपनी लाइन में लगी हुई हैं। इस डील को पाने के लिए अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक ने भारत को अपने इंजन की कुछ प्रतिशत टेक्नोलॉजी भी ऑफर कर रखी है, लेकिन अमेरिका अपने इंजन के आईपीआर यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट नहीं देना चाहता है। यहाँ पर आईपीआर राइट का मतलब यह होता है कि हम भविष्य में अगर अपने एमका फाइटर जेट को दूसरे देश को एक्सपोर्ट करना चाहेंगे तो हमको एमका फाइटर जेट को एक्सपोर्ट करने से पहले अमेरिका की परमिशन लेनी होगी, क्योंकि हमारे एमका फाइटर जेट के अंदर अमेरिकन इंजन लगा होगा और अगर हम अमेरिका के इंजन को किसी दूसरे देश को एक्सपोर्ट करना चाहेंगे तो उसके लिए भी हमको अमेरिका की ही परमिशन लेनी होगी। यानी कि ओवरऑल देखा जाए तो अगर हम अमेरिका के साथ मिलकर इंजन बनाते हैं तो हमको काफी ज्यादा नुकसान होगा, हम अपनी मर्जी के हिसाब से इस इंजन का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। हालांकि ब्रिटेन की रोल्स रॉय की तरफ से भारत को अपने इंजन की शत प्रतिशत टेक्नोलॉजी और अपने इंजन के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट ऑफर कर दिए गए हैं। हालांकि अभी तक फ्रांस की तरफ से अपने इंजन की टेक्नोलॉजी तो भारत को ऑफर की जा रही थी, लेकिन फ्रांस भी अपने इंजन के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट भारत को नहीं देना चाहता था। लेकिन अब फ्रांस भी रोल्स रॉय की तरह ही अपने इंजन के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट भारत को देने के लिए पूरी तरीके से तैयार हो गया है। यानी अगर हम फ्रांस के साथ मिलकर एमका फाइटर जेट के लिए इंजन को बनाते हैं तो हम अपने एमका फाइटर जेट को अपनी मर्जी के मुताबिक किसी भी देश को एक्सपोर्ट कर सकेंगे और अपनी मर्जी के हिसाब से हम इस इंजन को दूसरे देशों को भी एक्सपोर्ट कर सकेंगे। फ्रांस के इस ऐलान के बाद अब इस बात की भी उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही अमेरिका की तरफ से भी अपने इंजन के आईपीआर राइट भारत को ऑफर किए जा सकते हैं।
लेकिन यहाँ पर आपके मन में यह सवाल ज़रूर आ सकता है कि जब रोल्स रॉय की तरफ़ से अपने इंजन के आईपीआर राइट भारत को पहले से ही दिए जा रहे हैं तो हम रोल्स रॉय के साथ डील साइन क्यों नहीं कर रहे हैं? इस बात के पीछे सबसे बड़ा कारण यह है कि हाल ही में ही हमने देखा है कि अर्जेंटीना को जब हम अपना तेजस फाइटर जेट एक्सपोर्ट करना चाहते थे तो उस समय अर्जेंटीना ने सबसे पहले यह शर्त रखी थी कि आप तेजस फाइटर जेट से उन कंपोनेंट को हटा दीजिए जो आपने ब्रिटेन से लिए हैं। इसीलिए ही भारत ब्रिटेन के साथ इंजन डील साइन करने से पहले सौ बार सोच रहा है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमको एमका फाइटर जेट के लिए इंजन अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक या फिर ब्रिटेन की रोल्स रॉय या फिर फ्रांस की सेफ्रॉन कंपनी, इन तीनों ही कंपनी में से किस कंपनी के साथ हमको डील को साइन करना चाहिए? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good.